Hi everyone, welcome back my YouTube channel Reshu Kumari. कैसे हो आप लोग फ्रेंड्स? I hope आप लोग अच्छे होंगे। अब मैं आ गई हूँ किचन में। फिर मैं आज आप लोगों के लिए लेके आई हूँ dosa, जो झटपट बनने वाली है, instant dosa. अगर आपके घर में कोई गेस्ट आया हो या आपको मन कर दे कि आज मुझे dosa खाना है, ये dosa आप लोग देख लीजिए कैसे मैं बना रही हूँ। इससे आप लोग को झटपट रेडी हो जाएगा dosa. बिल्कुल आसान है ये ब्रेकफास्ट जो आप कभी भी बना के आप और अपने फैमिली वाले को खिला सकते हो। चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं कि मैं लेके आई हूँ ये रावा रावा dosa है। ये dosa मैं रवा और दही के मिक्स करके बनाऊंगी और खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्थफुल है। आप लोग देख सकते हो फ्रेंड्स, मैंने स्टार्ट कर दिया है। चलिए मैं आप लोग को बताती हूँ। उससे पहले मेरे चैनल पर जो नए आए हो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर दे मेरे चैनल को। यहाँ मैंने एक कटोरा रवा लिया है और एक कटोरी मैंने दही ले लिया है। जितना रवा लेना है उतना ही आपको दही सेम लेना है। फिर मैं इस रवा को क्या करूँगी, जार में रखूँगी ताकि और ये बारीक हो जाए और पाउडर बन जाए इसका। ओके फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं आप लोग कि मेरे गोद में मेरी वेदू आके चिपक गई है। मेरी बेटी अभी सो के जगी है जस्ट, इसीलिए सीधे वो किचन में आई और आके मेरे गोद पे, मतलब गोद में आ गई और चिपक गई, जा ही नहीं रही है ताकि मैं और <laughs> आगे के आप लोगों को बता सकूं। पर कोई बात नहीं, इसे मैं थोड़ा सा प्यार करती हूँ। फिर इस
तो आप देख सकते हैं मैंने उसको पाउडर बना के फिर एक बाउल में रख दिया रवा को। फिर मैं उसमें सेम कटोरी जो था दही मैंने इसमें डाल दिया। और इसमें सबसे ज़रूरी बात ये है कि इसमें आप गेहूं का आटा आप डाल सकते हैं, इससे और अच्छी बनेगी dosa. अब ये डाल के तीनों को हम मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड कि मैं मिक्स कर रही हूँ, पर उसमें हल्का सा नमक डालेंगे। फिर मैं हल्का पानी डालूंगी ताकि मिक्स करूँ और उसमें गांठ ना आने दूँ।
ओके फ्रेंड्स, तो आप इसमें ना थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आप इसे मिक्स करें और इसमें गुठलियाँ ना आने दें। इसे अच्छी तरह से मिक्स करके फिर हम थोड़ी देर के लिए इसे रेस्ट पर रखेंगे।
आप इसको 15 मिनट तक रेस्ट पर रख सकते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने वो उस बाउल को बड़े बर्तन में पलट लिया है क्योंकि वो छोटा पड़ रहा था और इसी वजह से थोड़ा मिलाने में, मिक्स करने में छोटा पड़ रहा था, इसीलिए मैंने बड़ा बर्तन में डाल लिया। और इसमें मैं डाल रही हूँ एक इनो का छोटा पैकेट, आप इसमें डाल सकते हैं। और हल्की सी पानी डाल के फिर मैं इसे क्लॉकवाइज मिक्स करूँगी। आप लोगों को उल्टा नहीं करना है कि उल्टे करने से ना इसमें हवा चली जाती है, तो आप इसे ऐसे ही गोल गोल राउंड करें और फिर इसे ढक के छोड़ दें। और दूसरी तरफ मैं मूंगफली की चटनी बनाने वाली हूँ, तो इसलिए मूंगफली को मैं भून रही हूँ। थोड़ी देर के बाद ये भी हो जाएगी मेरी मूंगफली। आप लोग सोच रहे होंगे कि ये मैं क्या दिखा रही हूँ आप लोगों को। आप लोग देख सकते हो कि इसमें मेरी <laughs> वेदू अंदर जाके छिप गई है, इसी में खेलती रहती है। फिर मैं इसे निकाल रही हूँ और आप लोग ये देखिए, मैंने जार में मूंगफली भुना हुआ लहसुन और चार कलियाँ हरी मिर्च रख ली और नींबू निचोड़ लिया है और इसे मैं अब पीस लूँगी। पीसने के बाद चटनी मेरा ये देखिए रेडी हुआ है। अभी पूरा रेडी नहीं हुआ है, अभी इसमें तड़का देना बाकी है। चलिए फिर मैंने एक गैस पे बर्तन रख लिया है जिसमें तड़का देते हैं और जब गर्म हो जाए ये बर्तन, फिर मैं इसमें डालूँगी सरसों तेल। फिर डालूँगी उसमें जब सरसों तेल हिट हो जाए तो हींग पाउडर, और मैं डाल रही हूँ दो खड़ा साबुत लाल मिर्च और राई। और मेरे पास फ्रेंड्स कड़ी पत्ता अवेलेबल नहीं थी तो मैंने नहीं डाला। अगर आप लोग के पास है तो आप लोग डाल सकते हो, उससे और टेस्ट आएगा। और ये देखिए मैंने तड़का दे दिया, थोड़ा सा मैंने मिस्टेक कर दिया उसमें और डुबो दिया उस बर्तन को, जिससे चारों तरफ छिटका आ गई। आप लोग ऊपर से ही डालें। ये रख दिया मैंने तवा dosa के लिए और जब तवा हीट हो जाए फिर मैं उस पर ऑयल ब्रश से ऑयल चारों तरफ लगा दूंगी। चारों तरफ मैं फैला रही हूँ। फिर मैं इस पे मारूंगी पानी का छिट्टा और पानी के छिट्टा देने के बाद मैंने साफ़ कर लिया कपड़ा से और फिर मैंने dosa का बैटर डाल के उसे फैला दिया। और आप चाहें तो ऑयल डाल, डाल सकते हैं, नहीं चाहे तो नहीं डालें। आप देख सकते हैं फ्रेंड मेरा dosa मेरा dosa रेडी हो गया, बिल्कुल रेस्टोरेंट टाइप, बहुत टेस्टी दिख रहा है मेरे को और खाई भी बहुत अच्छा लग रहा है। और एक dosa मैं बना रही हूँ मसाला dosa. मैंने आलू का जो मसाला रेडी किया था वो उसको मैंने डाल लिया है। आप देख सकते हैं कि ये थोड़ा-थोड़ा ब्राउन हो रहा है। फिर मैं इसे एक तरफ से पलट दूंगी।
फिर दूसरे तरफ़ से होने के बाद पलट के देख सकते हैं कि मेरा रेडी हो गया। ओके फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर देना और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।